कुंभ राशि वालों, आपके लिए यह महीना बड़े बदलाव लेकर आ सकता है, लेकिन क्या ये बदलाव आपके पक्ष में होंगे या आपकी मुश्किलें और बढ़ेंगी? इस वीडियो में हम खुलासा करेंगे आपकी सेहत पर मंडराते खतरे का, प्रेम जीवन में आ रही समस्याओं का और करियर में आने वाले अनचाहे बदलावों का। क्या आप मानसिक और शारीरिक रूप से तैयार हैं आने वाले संघर्षों के लिए? क्या आपकी मेहनत के बावजूद आपको नतीजे नहीं मिल रहे? तो जानिए जरूरी उपाय जो आपको इन संकटों से बचा सकते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इसमें छोटी सी गलती आपको बड़ा नुकसान पहुंचा सकती है। नमस्कार दोस्तों, मैं Yashpal Janjoga और आप देख रहे हैं Effective Astrology. सबसे पहले बात करते हैं इस महीने आपके ग्रहों की दशा की। तो आपके प्रथम भाव में बैठे शनि, तीसरे घर में बैठे राहु, चौथे घर में गुरु, पांचवें घर में मंगल बैठे हैं। वहीं आठवें घर में बुध और सूर्य के साथ केतु बैठे हैं और नौवें घर में विराजमान हैं शुक्र। अब बात करते हैं आपके स्वास्थ्य की। तो आपका पहला घर आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता का होता है, आपके स्वास्थ्य का होता है, जिसमें बैठे शनिदेव जो कि इस वक्त वक्री अवस्था में है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से इस महीने स्वस्थ होते हुए भी आप स्वस्थ नहीं रहेंगे, क्योंकि आप अपने स्वास्थ्य को लेकर काफी चिंतित हैं। आप इस महीने खुद का ख्याल रखेंगे। बस इस महीने आपको अपने खाने पीने में ख्याल रखने की जरूरत है। शिक्षा की बात करें तो इस महीने कुंभ राशि के स्टूडेंट पढ़ने में तेज रहेंगे। इस महीने पढ़ने वाले विद्यार्थी पढ़ने में अधिक समय लगाएंगे। चूंकि आप इस महीने मंगल से प्रभावित हैं, इसलिए आप किसी की बातों में आकर खुद को कंफ्यूज नहीं करना है। बस आप खुद पर कॉन्फिडेंस बनाए रखें और यह माने कि आप जो कर रहे हैं वो ठीक है और लक्ष्य की तरफ गतिशील रहे। अक्टूबर महीने में आप चीजों को जल्दी सीखेंगे। मैरिड लाइफ, वैवाहिक जीवन के लिए 17 अक्टूबर से पहले का समय आपको ध्यान रखने वाला है। इस बात का ध्यान रखें कि वाद विवाद उत्पन्न न होने दें, छोटी छोटी बातों को ज्यादा न बढ़ने दें। साथ ही अपने लाइफ पार्टनर की सेहत का भी ध्यान रखें। मगर 17 अक्टूबर के बाद सूर्य का राशि परिवर्तन आपके मैरिड लाइफ के लिए अच्छा परिणाम लेकर आएगा। मैरिड लाइफ में चली आ रही प्रॉब्लम्स सॉल्व होनी शुरू हो जाएंगी। वहीं लव रिलेशन यानी प्रेम प्यार की बात करें तो इस महीने परिस्थितियों को कंट्रोल में रखना आपके हाथ में होगा। आप चाहे तो होने वाले वाद विवाद में खुद को झुकाकर रिश्तों में मधुरता बनाए रख सकते हैं। अब बात करते हैं आपके करियर यानी कार्यक्षेत्र की दृष्टि से 20 अक्टूबर तक का समय आपका बहुत अच्छा रहने वाला है। इस दौरान आपका कॉन्फिडेंस, आपका एनर्जी लेवल, आपके काम करने का तरीका बहुत अच्छा रहेगा। इस कारण आपके काम बहुत आसानी से बन जाएंगे। मगर 20 अक्टूबर को मंगल नीच के होने पर आपका मन भ्रमित रहेगा। आपका मन दूसरे कामों में ज्यादा लगेगा, आपका मन काम में नहीं लगेगा। वहीं नौकरी की तलाश करने वालों को 20 तारीख से पहले नौकरी मिलने के भी योग बन रहे हैं। अब बात करते हैं बिजनेस यानी व्यापार करने वालों के लिए यह महीना ठीक रहेगा, मगर 16-17 अक्टूबर के बाद और भी अच्छा होगा। इस दौरान आय में वृद्धि होगी। अब बात करते हैं आपके भाग्य की। भाग्य की बात करें तो इस महीने आपके भाग्य भाव के स्वामी शुक्र की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, इसलिए इस महीने कोई भी बड़ा कार्य, महत्वपूर्ण निर्णय लेना चाहते हैं तो तेरह अक्टूबर से पहले का समय बहुत अच्छा रहेगा। दोस्तों, हमारा ये राशिफल एक जनरल राशिफल होता है और एक राशि लाखों लोगों की होती है, इसलिए कोई भी बड़ा फैसला या महत्वपूर्ण निर्णय लेने से पहले एक बार अपनी कुंडली का विश्लेषण जरूर करवाएं, क्योंकि कुंडली में ग्रहों की स्थिति एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। वीडियो के अंत में अब बात करते हैं इस महीने के उपाय की, मगर उससे पहले अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें ताकि अगली वीडियो आपको समय पर मिल सके। इस महीने के उपाय में आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है। इसके साथ साथ सूर्य देव को जल चढ़ाने से आपको लाभ होगा। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगले वीडियो में साप्ताहिक राशिफल के साथ जल्द हाजिर होंगे। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।